भगवान शंकर के बारह ज्योतिर्लिंग की कथा। नमस्कार दोस्तों, Anubhav Gyan Ganga चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज से हम भगवान शंकर के बारह ज्योतिर्लिंग की एक एक करके कथा सुनाएंगे। तो पहली कथा हमारी सोमनाथ शिवलिंग के ऊपर है। तो आइए हम ज्योतिर्लिंग में सबसे पहले सोमनाथ जी की कथा सुनते हैं। पहला है सोमनाथ ज्योतिर्लिंग। यह सोमनाथ ज्योतिर्लिंग गुजरात में सागर तट पर स्थित है। जय श्री सोमनाथ, जय श्री सोमनाथ। प्रिय दर्शकों, ध्यान से सुनिएगा और इससे पहले आप कथा कहानी में खो जाएं, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करिएगा। पुराण के प्रभास खंड में कथा का संदर्भ मिलता है। कथा इस प्रकार है। चंद्रमा ने दक्ष की सत्ताईस पुत्रियों से विवाह करके एकमात्र रोहिणी में इतनी आसक्ति और इतना अनुराग दिखाया कि अन्य छब्बीस अपने आप को उपेक्षित और अपमानित अनुभव करने लगी। उन्होंने अपने पति से निराश होकर अपने पिता से शिकायत की तो पुत्रियों की वेदना से पीड़ित दक्ष ने अपने दामाद चंद्रमा को दो बार समझाने का प्रयास किया, परंतु विफल हो जाने पर उन्होंने चंद्रमा को क्षयी होने का श्राप दिया। क्षयी का मतलब है कुष्ठ रोग होना। देवता लोग चंद्रमा की व्यथा से व्यथित होकर ब्रह्मा जी के पास जाकर उनसे शाप निवारण का उपाय पूछने लगे। ब्रह्मा जी ने प्रभास क्षेत्र में महामृत्युंजय से वृषभ ध्वज शंकर की उपासना करना एकमात्र उपाय बताया। चंद्रमा के छह मास तक शिव की पूजा करने पर शंकर जी प्रकट हुए और चंद्रमा को एक पक्ष में प्रतिदिन उसकी एक एक कला नष्ट होने और दूसरे पक्ष में प्रतिदिन बढ़ने का उन्होंने वर दिया। देवताओं पर प्रसन्न होकर उस क्षेत्र की महिमा बढ़ाने के लिए और चंद्रमा के यश के लिए सोमेश्वर नाम से शिव जी वहाँ उपस्थित हो गए। देवताओं ने उस स्थान पर सोमेश्वर कुंड की स्थापना की। इस कुंड में स्नान कर सोमेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन पूजा से सब पापों से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। चंद्रमा के नाम को सोम नाम से भी जाना जाता है, इसलिए यह ज्योतिर्लिंग सोमनाथ के नाम से मशहूर हुआ। चंद्रमा को इस स्थान पर तेज प्राप्त हुआ, अतः इस स्थान को प्रभासु पट्टण नाम से भी जाना जाता है।
बाद में रावण ने रूपा का, कृष्ण भगवान ने चंदन का इस तरह सोमनाथ के मंदिर बांधे। सोराटी सोमनाथ के परिसर में फैले अनेक पौराणिक स्थानों के आधार पर घटी कहानियाँ। अंत में श्री सोमनाथ के इस वैभव संपन्न स्थान पर मुसलमानों ने अनेक बार आक्रमण भी किया। 722 ईस्वी में सिंध का सूबेदार जुना मद ने प्रथम आक्रमण करके अनगिनत खजाना लूटा और बाद में अलाउद्दीन खिलजी, महमूद बेगड़ा, अल्ताफ खान, मुजफ्फर खान, औरंगजेब ने अनेकों बार मंदिर को तोड़-फोड़ करके भ्रष्ट किया और वहाँ कईयों कत्ल किया और अनगिनत संपत्तियाँ लूट ली। बाद में सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में शिव भक्त साध्वी अहिल्या देवी होलकर ने सोमनाथ मंदिर का निर्माण किया। भारत की आज़ादी के बाद गुजरात के शेर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने महाराष्ट्र के काका साहब गाडगिल की सलाह से सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया। भारतीय शिल्पकला की बहुत सुंदरता का एक बेजोड़ नमूना इस भावना से विश्व का ध्यान इसकी ओर आकर्षित हुआ है। तो ये थी सोमनाथ ज्योतिर्लिंग की कथा। I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। और वहाँ अनेकों धर्म स्थल हैं घूमने की। जब भी आप जाएं तो शुक्रगुजार हों अहिल्या देवी होलकर का। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। कैसा लगा और किसने सोमनाथ मंदिर के दर्शन किए हैं और कौन जाने वाला है, ये भी कमेंट में ज़रूर लिखें। तो आइए मिलते हैं अगले वीडियो में। हर हर महादेव। दूसरे ज्योतिर्लिंग के बारे में हम अगले वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए हर हर महादेव।